हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार। मैं आपका अपना मास्टर अजय यादव आप लोगों का जोरदार स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल easyacademics पे। तो प्यारे बच्चों, आज का जो लेक्चर होने वाला है वो होने वाला है 10th क्लास का। 10th क्लास का जो चैप्टर हमने स्टार्ट कर रखा है लाइट का, तो लाइट में लास्ट क्लास में हमने रिफ्रैक्शन पढ़ लिया था आई गेस। तो रिफ्रैक्शन से आगे हमारा आता है स्फेरिकल lenses, यानी स्फेरिकल lenses में हम पढ़ेंगे। उससे पहले मैं आपको एक थोड़ा सा रिवाइज करा देता हूँ स्फेरिकल रिफ्रैक्शन का। तो बेसिकली रिफ्रैक्शन क्या होता है, जब लाइट रे किसी मीडियम में, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो उस फिनोमिना को बोला जाता है रिफ्रैक्शन। तो हमने जो लास्ट क्लास पढ़ी थी वो रिफ्रैक्शन पढ़ी थी हमने ग्लास स्लैब के अंदर, कि एक मीडियम लिया था दूसरा मीडियम लिया था, उसमें हमने देखा था कि कब हमारी रेयर से डेंसर जाती है, डेंसर से रेयर जाती है, तो क्या होता है कि लाइट रे नॉर्मल की तरफ बैंड होती है या अवे बैंड होती है, और स्नेल्स लॉ, ये सब हमने पढ़ा था। आज का जो लेक्चर है वो भी रिफ्रैक्शन से ही रिलेटेड है, यानी रिफ्रैक्शन के अंदर ही है, और वो है स्फेरिकल लेंस। क्लियर बात? तो आइए बैठ जाइए, पेन लीजिए, नोटबुक लीजिए और आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। कहीं भी मिस मत करिए, लास्ट तक एंड तक इस लेक्चर को देखिए, ठीक है। चलो आइए स्टार्ट करते हैं। देखो आज का जो लेक्चर होने वाला है प्यारे बच्चों, image formation by spherical lenses. तो सबसे पहले हम देखेंगे कि lenses होता क्या है, और lenses को देखने के बाद हम देखेंगे कि आगे, अ, कैसे image formation होती है। लास्ट क्लास में हमने रिफ्रैक्शन पढ़ा था, तो रिफ्रैक्शन से रिलेटेड एक छोटी सी प्रॉब्लम है वो देख लेते हैं, ठीक है। छोटी सी प्रॉब्लम क्या है कि absolute refractive index of a medium A and B are 1.3 and 1.5। तो प्यारे बच्चों हमें गिवन क्या है सबसे पहले वो देख लेते हैं। हमें गिवन है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, यानी अगर मैं मान लेता हूं refractive index of medium A that is equal to 1.3, और दूसरे की मैं बात करूं तो refractive index of medium B that is equal to 1.5, ठीक है, respectively. If the speed of light in medium is this, calculate the speed of light in medium A and दूसरा हमें निकालना है वैक्यूम में। क्लियर? चलो भाई बहुत अच्छी बात। अब स्पीड ऑफ लाइट दे रखी है हमें मीडियम बी में, यानी हम यहां से लिख सकते हैं speed of light in medium B that is equal to 2 into ten raise to power eight metre per second. दूसरी बात हमें निकालनी है क्या कि मीडियम ए में स्पीड की लाइट ऑफ स्पीड और एक वैक्यूम में निकालनी है। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि होता क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले, सबसे पहले प्यारे बच्चों रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूं। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को बच्चे हमने लिखा था म्यू, और म्यू हमने लिखा था सी बाई वी, ठीक है। किसी भी मीडियम की मैं बात कर रहा हूं, सी क्या था, speed of light in vacuum. यहाँ पे मैं लिख लेता हूं सी मेरा क्या था, speed of light in vacuum.
in vacuum. ये थोड़ा सा गड़बड़ जा रहा है। और ये क्या था? Speed of light in medium. अब प्यारे बच्चों देखिए हमारे पास क्वेश्चन में क्या क्या गिवन है। ए का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें गिवन है और बी का हमें गिवन है, और स्पीड ऑफ लाइट हमें बी में ही गिवन है। तो यहाँ पे देखो लिख लेंगे refractive index of B that is equal to speed of light in vacuum divide by speed of light in medium B. और speed of light in medium दे रखी है दिस, और ये हमें दे रखा है 1.5। तो देखो यहाँ से आ जाएगा मेरे पास 1.5 that is equal to speed of light in medium vacuum divide by V B कितना है मेरे पास two into ten raise to power eight. तो यहाँ से सी की वैल्यू आ गई three into ten raise to power eight metre per second. बड़ा सिंपल सा है, कुछ लॉजिक है नहीं। दूसरा क्वेश्चन हमसे पूछा है कि मीडियम ए में बताइए, तो मीडियम ए का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की मैं बात की जाए तो ए में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें गिवन है 1.3 that is equal to C into speed of light in vacuum A. Clear बात? तो यहां से मैं लिख सकता हूं speed of light in medium A that is equal to three into ten raise to power eight divide by one point three. तो ये आ जाएगा मेरे पास two point four approximately into ten raise to power metre per second. ये हमने पढ़ा था लास्ट क्लास में था, उससे रिलेटेड हमने एक प्रॉब्लम कराई है ताकि आपका रिवाइज हो जाए। क्लियर है प्यारे बच्चों? अब आगे बढ़ते हैं और आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। और आज का टॉपिक हमारे पास क्या है, lenses के बारे में हम पढ़ते हैं। क्लियर? तो आप लोगों को एक सुंदर सी इमेज दिखाई दे रही होगी, आप लोगों के जो आपके मोबाइल स्क्रीन या आपका जो लैपटॉप स्क्रीन है उस पर आपको एक सुंदर सी इमेज दिखाई दे रही होगी। इमेज क्या कह रही है, this image is captured while looking through a glass sphere. कि देखो ये आपको देखो पीछे का बैकग्राउंड दिख रहा होगा कि हम जब इस इमेज को देखते हैं ना, इसको इस किसी भी ग्लास स्फीयर से देखते हैं तो हमें ऐसी कुछ दिखाई दे रहा है। क्लियर है? तो ये इतना ही दिखाना चाह रहा है कि हमें ग्लास स्फीयर से कैसे इमेज हमें दिखाई देती है। क्लियर बात? अब आते हैं मेन टॉपिक पे कि हमारा होता क्या है। तो देखो स्फेरिकल lenses क्या होते हैं, दो टाइप के स्फेरिकल lenses हम पढ़ने वाले हैं। दो टाइप के कौन कौन से, वन इज हमारे पास होगा convex lens, सेकंड होगा हमारे पास concave lens. सबसे पहले बात आती है कि फॉर्म कैसे होते हैं। क्लियर बात? अब देख लीजिए हमारे पास हमने क्या किया कि हमने यहाँ पे दो स्फीयर ले लिए, ग्लास स्फीयर ले लिया, एक ये वाला, ठीक है, और दूसरा ये वाला।
तो इनके अब अब यहाँ से आप देखोगे ना, ये वाला जो इंटरसेक्शन पार्ट बना ना, ये वाला ये वाला ये वाला, इस लेंस को बोला जाता है convex lens. यानी अगर मुझे इस टाइप का लेंस होगा, ये वाला, ये मेरे पास क्या हो गया भैया, convex lens, convex lens. दूसरी अगर मैं बात करूं concave lens की, तो concave lens क्या ले लेंगे हम, देखो ये वाला, ये ऐसे जैसे ये वाला रीजन लिया था, ऐसे ही हम ये वाला स्फीयर ले लिया एक रीजन, और एक ये वाला ले लिया हमने। तो ये जो बीच का रीजन ये वाला बना ना, ये वाला, यानी कैसे कि हमने पूरा ये ये ले लिया एक, ये हमने ग्लास ले लिया, उसमें से हमने क्या किया, उसमें से हमने क्या किया, ये वाला स्फीयर कट कर लिया, ये वाला स्फीयर कट कर लिया, तो बीच का ये जो रीजन बचा, इस लेंस को बोला जाता है concave lens, ऐसे वाला, इसको बोला जाता है भैया concave. तो देखो यहाँ से एक चीज समझ में आई, क्या समझ में आई है वो मैं आपको बता देता हूं कि भैया मेरे पास जो लेंस है ना, लेंस, लेंस दो टाइप के हुए यहाँ पे, कौन कौन से हुए, नंबर वन क्या हुआ मेरे पास कॉन्वेक्स, और सेकंड मेरे पास क्या हुआ भैया concave lens. क्लियर बात। अब मैं कॉन्वेक्स की बात करूं तो कॉन्वेक्स जो मेरा लेंस होगा, इस टाइप का जो लेंस होता है ये वाला, ये होता है मेरे पास convex lens, और इस टाइप का मेरे पास होता है वो होता है मेरे पास concave lens. क्लियर। तो lenses को हमने दो सेक्शन में डिवाइड किया, one is convex lens, second one is concave lens. Clear. दो, एक convex lens एक concave lens. ऐसा जो लेंस होता है जो आपको दिखा, ये हमने क्या किया, एक पूरा ग्लास लिया, उसमें से ऐसे हमने स्फीयर कट कर लिया ये वाले, तो बीच का जो इंटरसेक्शन पॉइंट बना इस टाइप का, इस लेंस को बोला जाता है convex lens, और अगर इस टाइप का बनता है तो उसको बोला जाता है प्यारे बच्चों concave lens. क्लियर बात। इतनी आसान सी बात थी जो आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गई। अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए अब देखो, अगर आप ध्यान से देखोगे ना, इस ऐसे हमने अगर इसको कट करेंगे, हमने जो कट किया तो देखो ये वाला जो पोर्शन की मैं बात करूं, ये वाला, जैसे ये वाला एक पोर्शन, पीछे चलते हैं देखो एक बार, इस इस वाले की अगर मैं बात की जाए, इस वाले की बात की जाए, इस वाले पोर्शन की, देखो इस स्फेयर का एक सेंटर होगा ये वाला, और ये वाला जो हमने स्फेयर कट किया है इसका भी एक सेंटर होगा यहाँ पे। अब सेंटर होगा तो ऐसे ही इसका क्या होंगे, फोकस होंगे। भाई पोल का और सेंटर जो है उसके जो बीच का पॉइंट होता है उसको फोकस बोला जाता है। क्लियर बात। अब ऐसे ही इसमें अगर मैं देखूं तो देखो जो मेरे पास concave lens है, concave lens में देखो इस पार्ट के लिए, इस वाले पार्ट के लिए ये होगा एफ वन और ये होगा मेरा सेंटर ऑफ कर्वेचर यानी टू एफ वन। ऐसे ही इस वाले पार्ट, इस वाले, इस ये वाला, ये वाला देखा जाए ना, ये वाला, ये वाला, ये वाला, इस वाले के लिए क्या होगा, ये वाला एफ टू, ये होगा इसका होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर। सेम कहानी मेरी दोहराई जाएगी प्यारे बच्चों, किसमें, concave lens में। क्या अब concave lens में देखा जाए तो देखो ये स्फेयर का हिस्सा कौन सा बना, ये वाला बना।
इस स्फेयर के हिस्से का ये क्या बना? फोकस, ये क्या बना था सेंटर? भाई इस, इस स्फेयर का सेंटर ये था और इस सेंटर से ये वाला क्या बन जाएगा मेरा फोकस, तो इसको बोला गया एफ वन, इसको बोला गया टू एफ टू। क्लियर बात? ऐसे ही अगर मैं इस स्फेयर को कंसिडर करूं, इस स्फेयर को कंसिडर करूं, इस वाले स्फेयर को, तो मेरा क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा फोकस और ये बन गया मेरे पास सेंटर ऑफ कर्वेचर। क्लियर बात? तो ऐसे ही एक्चुअल में इससे हमें समझ में क्या आया कि concave और कॉन्वेक्स जो भी मेरे पास लेंस है वो किससे बने हैं? स्फेयर से बने हैं। अब दो स्फेयर से मैंने कैसे कट किया है वो मैंने आपको दिखाया। अब दो स्फेयर की बात आ रही है तो प्यारे बच्चों जब दो स्फेयर की कहानी आ रही है तो दो स्फेयर के सेंटर भी तो होंगे, तो वो सेंटर होंगे वो तो अब ऐसे अलग अलग पार्ट के आप देखोगे तो एक देखो ये एक ये वाला स्फेयर बना, तो इसका जो सेंटर होगा वो ये वाला हो जाएगा, ये उसका फोकस हो जाएगा। ऐसे जो ये वाला इस टाइप का मैं ले रहा था, ये इस साइड वाला मैं ले रहा था, तो इसका भी फोकस यहाँ होगा और जो मेरा सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या है वो वहां पे हो जाएगा। क्लियर प्यारे बच्चों? तो ऐसी ही कहानी मेरी किस में होगी? concave लेंस में होगी। किस में होगी? concave लेंस में होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखो आप लोगों ने कब, देखो कभी भी, जैसे आप लोग कभी भी physics लैब में जाओगे, हालांकि स्कूलों में लैब वैब का चक्कर ना बहुत कम करवा दिया गया है, जो कि बहुत गलत है। physics अगर आप लैब में जाओगे तो physics लैब में क्या देखोगे, आपके पास convex लेंस होता है, ठीक है। उस convex लेंस को बच्चे क्या करते हैं कि देखो हमारे पास सन, सन होता है, ये वाला ऐसे ही बनाया जाता था सन भाई पहले तो, ये सन। अब इस सन से क्या थी, रेज आ रही थी, ऐसे रेज। अब इन रेज से क्या किया जाता था, अब छोटू सा लेंस ले लिया जाता था ये वाला एक, ठीक है। ये रेज आ रही थी, पैरेलल आ रही थी, सारी रेज कैसे आ रही थी, पैरेलल, ठीक है। अब इससे क्या होता था, ये रेज जब इससे पास होती थी ना तो ये ऐसे एक पॉइंट पे बेंड हो जाती थी, इस पॉइंट तो इस पॉइंट पे अगर मैं पेपर रख देता था ना, कोई पेपर, मान लो मैं कोई पेपर रख देता था, तो वो पेपर क्या होता है, बर्न होने लगता है। अब बच्चे क्या करते थे, बच्चे लैब से क्या करते थे, उस लेंस को चुरा लेते थे। अब क्या करते थे, धूप में बैठे हैं, अब धूप में बैठे हैं, जैसे सनलाइट आ रही है ना, उसको एक किसी पॉइंट पे फोकस कर देंगे, पेपर पे कर दिया तो पेपर जलने लगा। कोई बच्चा होमवर्क नोटबुक में होमवर्क कर रहा था, उसके पेपर पे ऐसे ऐसे साइंस दिखा रहे और करते करते पेपर को जला देते थे। ये चमत्कार आपने भी किया होगा कभी, अगर आपके हाथ लेंस लगा होगा तो। ऐसे देखो, ये मेरे पास सन था, ठीक है, सन से मेरे पास ये रेज आई। अब रेज आने के बाद ये जब लेंस से पास हुई, ये वाला, ये वाला देखिए लेंस, इसने क्या किया, एक पॉइंट पे, एक पॉइंट कौन सा होता है, वो फोकस होता है, कौन सा होता है, फोकस, इस पे इसने मीट करा दिया। अब मीट करा दिया तो यहाँ पे, यहाँ पे लार्ज इंटेंसिटी होती है तो ये हीट प्रोड्यूस करता है, और हीट प्रोड्यूस करने के कारण, क्योंकि देखो सनलाइट में क्या है, एनर्जी है भाई, जो मेरे पास लाइट होती है, ये जो लाइट है ये मेरे पास क्या होती है, वेव होती है, और वेव क्या करती है, वेव कैरी करती है भैया क्या, एनर्जी। क्या कैरी करती है, एनर्जी। क्लियर? आपको पता भी होगा भाई लाइट में एनर्जी तो होती है, अब जब इस पॉइंट पे हम फोकस कराएंगे तो इस पेपर पे छोटा सा ना यहाँ से जलने लगता है, ठीक है। अब कोई भी अगर मान लो आपके पास कोई कपड़ा होता है, कोई कपड़ा होता है, मान लो कॉटन का कपड़ा है, टेरिकोट के या वैसे कपड़े होते हैं वो थोड़ा मुश्किल होता है जलना, लेकिन कॉटन का कपड़ा भी आप ऐसे करोगे तो वो भी धीरे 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 जलना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो आप ऐसे एक्सपेरिमेंट कभी भी आप लैब में जाओगे तो आप लैब में कर सकते हो, आप करके देख सकते हो, मतलब ऐसा होता है, हमने तो बहुत किया भाई, ठीक है। तो अब कहानी आती है, why does a paper burn when kept in front of magnifying lens. तो यहाँ पे जो लेंस है भैया, ये मेरे पास जो ये लेंस यूज किया ना, ये वाला लेंस, ये लेंस होता है मेरे पास कॉन्वेक्स। कौन सा लेंस होता है भैया? कॉन्वेक्स। अब convex lens ये क्या करता है, convex lens इस सनलाइट को कन्वर्ज कर देता है एक पॉइंट पे, उसको बोला जाता है फोकस। यानी ये जो पॉइंट होगा वो इसका क्या कहलाएगा, फोकस, ठीक है। क्या कहलाएगा बच्चे? फोकस। अब इस फोकस पॉइंट पे क्या कर देता है, उसको कन्वर्ज करा देता है, मीट करा देता है। तो वहां पे देखो जो अब ये जो लाइट रेज आ रही थी, ये लाइट रेज ये थोड़ा थोड़ा देखो बिखरी हुई थी, अब इसको क्या किया, इसने सबको कन्वर्ज कर दिया एक सिंगल पॉइंट पे, एक सिंगल डॉट पॉइंट पे क्या कर दिया, कन्वर्ज कर दिया। तो सिंगल डॉट पॉइंट का टेम्परेचर क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ने लगता है, टेम्परेचर बढ़ने लगता है तो वो फायर को पकड़ लेता है। क्लियर बात? तो ये छोटी सी बात है जो आप लोगों को पता होनी चाहिए। अब ऐसे क्या होता है लेंस में, वही हम आगे डिस्कस करते हैं, एक बार देख लेते हैं। देखो अब देखो मेरे पास जो लेंस को है ना, लेंस को, लेंस को दो सेक्शन में डिवाइड किया गया है। कौन सा? एक तो convex lens, एक concave lens. अब जो मेरे पास convex lens होता है इसको बोला जाता है कन्वर्जिंग लेंस। कन्वर्जिंग लेंस क्यों बोलते हैं भैया, वो देख लीजिए। कन्वर्जिंग लेंस इसलिए बोलते हैं कि जो भी लाइट रेज आएगी मेरी, जैसे ये लाइट रेज आई, ठीक है, ये लाइट रेज आई, इनको क्या करेगा ये लेंस एक सिंगल पॉइंट पे क्या करेगा, कन्वर्ज करा देगा। क्या करा देगा भैया, कन्वर्ज। क्या करा देता है, कन्वर्ज, इसलिए बोला जाता है कन्वर्जिंग। अब ऐसा ही मैं अगर करूं concave lens में, तो concave lens में क्या होता है, ये लाइट रेज आई तो ये लाइट रेज आने के बाद ऐसे चली, तो इन्होंने क्या कराया, डाइवर्ज। तो इसको क्या बोला जाता है, concave lens को क्या बोला जाता है, डाइवर्जिंग लेंस, और इसको बोला जाता है कन्वर्जिंग लेंस। तो देखो मैं फिर से आपको कहानी बता रहा हूं, लेंस को हमने दो सेक्शन में डिवाइड किया था, वन इज क्या था मेरे पास, कॉन्वेक्स, और दूसरा मेरे पास प्यारे बच्चों क्या था, कॉनकेव। क्या था, कॉनकेव। अब मैं बोल रहा हूं, क्या बोल रहा हूं कि जो मेरे पास कॉन्वेक्स है ये क्या हो गया, कन्वर्जिंग। क्या हो गया भैया, कन्वर्जिंग लेंस। और ये वाला जो कॉनकेव होता है इसको हम बोल रहे हैं डाइवर्जिंग लेंस। क्या बोल रहे हैं बच्चे, डाइवर्जिंग लेंस। क्या डाइवर्जिंग क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि देखो लाइट रेज को ये डाइवर्ज कर रहा है। क्या कर रहा है, डाइवर्ज। जैसे लाइट रेज इससे आई और इससे पास होने के बाद ये डाइवर्ज हो गई इस डायरेक्शन में, क्या होगी भैया? डाइवर्ज हो गई। और यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो ये लाइट रेज आई और इससे जब लेंस से पास होगी तो ये एक सिंगल पॉइंट पे क्या हो जाएगी? कन्वर्ज। क्या हो जाएगी? कन्वर्ज। तो इसको बोला जाता है कन्वर्जिंग लेंस और इसको बोला जाता है डाइवर्जिंग लेंस। टेंथ तक हम ऐसा करते हैं, क्यों? ये कंडीशन कब सेटिस्फाई है? कॉन्वेक्स लेंस और concave लेंस कब कन्वर्जिंग डाइवर्जिंग कब है? जब ये जो बाहर का मीडियम है ना, सराउंडिंग का मीडियम है, जो ये बाहर का मीडियम है ये वाला, इसको हम लिख लेते हैं म्यू एस, म्यू एस, और इस लेंस का मीडियम क्या है? म्यू एल है। तो अगर मेरा म्यू एल बड़ा है किससे? सराउंडिंग से, जो जनरली होता है, तब ये मेरी कंडीशन है, ये दोनों सेटिस्फाई है। अदरवाइज, अदरवाइज रोल बदल जाते हैं। क्लियर बात? अगर मेरा जो सराउंडिंग है, सराउंडिंग का जो मेरे पास जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो बड़ा है लेंस के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से, तो मेरे पास क्या होगा कि जो कॉन्वेक्स लेंस होगा वो कन्वर्जिंग लेंस हो, डाइवर्जिंग लेंस हो जाता है। ठीक है, हालांकि अब 10th क्लास तक हम पढ़ रहे हैं तो 10th क्लास में जो सराउंडिंग का मीडियम होता है वो हमेशा लेंस के मीडियम से क्या होता है? कम ही होता है। तो हम बोल सकते हैं कि convex lens always converging lens up to 10th class. क्या बोल सकते हैं? अप टू 10th क्लास। लेकिन जब आगे आप आगे पढ़ोगे, फर्दर स्टडी करोगे तो ऐसा नहीं बोल सकते, फिर हमें सराउंडिंग का मीडियम का रोल समझाना पड़ता है। क्लियर बात? तो हम ये बोल सकते हैं भैया 10th क्लास तक क्या बोल सकते हैं, कॉन्वेक्स लेंस मेरा क्या होता है? Always converging lens. So we can write convex lens क्या होते हैं मेरे पास? कन्वर्जिंग। ये कंडीशन कब है मैं बता देता हूं, कब है कि जब मेरा लेंस का मीडियम सराउंडिंग मीडियम से क्या है, ज्यादा है। ठीक है, तब मेरा कॉन्वेक्स लेंस होता है कन्वर्जिंग और concave लेंस होता है डाइवर्जिंग। ठीक है प्यारे बच्चों, आगे बढ़ते हैं। चलो भाई, अब आता है special rays for convex lens. तो देखो सबसे पहले हम जो पढ़ रहे हैं रे डायग्राम पढ़ रहे हैं, जो आपने मिरर में भी पढ़ा था। क्या पढ़ा था? रे डायग्राम। रे डायग्राम क्या करते थे कि हमारे पास मिरर में भी हमने पढ़ा था, लाइट रे आती थी और मिरर से टकराने के बाद वहां पे रिफ्लेक्शन हो रहा था, यहाँ पे क्या होगा? रिफ्लेक्शन होगा। तो कहां से कैसे पास होती है वही हम देखते हैं। क्लियर बात? सबसे पहली बात, ये जो मेरा होता है ना, इसको बोला जाता है प्रिंसिपल एक्सिस। देखो ये मेरे पास क्या है प्यारे बच्चों, ये है लेंस, ठीक है, इसको बोला जाता है पोल, और ये जो मेरे पास हो गया इसको बोला जाता है प्रिंसिपल एक्सिस। ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस। अब जो लाइट रे, जो लाइट रे मेरी प्रिंसिपल एक्सिस की क्या आ रही है, देखो ये वाली पैरेलल क्या आ रही है, पैरेलल, वो मेरी पास होगी कहां से, आफ्टर रिफ्रैक्शन कहां से पास होती है, फोकस से। कहां से पास होती है भैया, ठीक है। दूसरी बात, जो लाइट रे, दूसरी मैं बात करूं, जो लाइट रे मेरी फोकस से पास होगी, कहां से पास होगी, फोकस से, वो आफ्टर रिफ्रैक्शन मेरी क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी। देखो ये पॉइंट क्या था मेरे पास, फोकस, यानी जो लाइट रे पास हो रही है किससे, फोकस से, आफ्टर, आफ्टर रिफ्रैक्शन, आफ्टर रिफ्रैक्शन क्या हो जाएगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। क्या हो गई प्रिंसिपल एक्सिस के भैया? पैरेलल। ठीक है, क्या हो गई प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल। ये देखो, ये यहाँ से इस फोकस से जा रही थी रेज, ये प्रिंसिपल एक्सिस के क्या हो गई? आफ्टर रिफ्लेक्शन पैरेलल हो गई। तो दो कंडीशन आपको याद रखनी है, ये वही दो कंडीशन है, यानी ये वही तीन कंडीशन जो हम डिस्कस करेंगे कि रे डायग्राम कैसे ड्रॉ करें। जैसे हमने मिरर में देखा था, क्या देखा था, जो पैरेलल आ रही थी वो आफ्टर रिफ्लेक्शन फोकस से पास हो रही थी, जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही थी वो आफ्टर रिफ्लेक्शन भी सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही जा रही थी। तो ये ऐसी कंडीशन है, तीन हम कंडीशन ऐसी पढ़ते हैं जिनसे हम रे डायग्राम को ड्रॉ करेंगे। तो दो हमने पढ़ ली, तीसरी क्या है, जो मेरी इस पोल से यानी इस पॉइंट से यानी ऑप्टिकल सेंटर से बात करें तो मतलब इस जो लेंस का जो ये सेंटर पॉइंट है, इससे जो रेज जो मेरी जाएगी वो बिना आ, बिना किसी डेविएशन के सीधी पास हो जाएगी। ठीक है, सीधी जाएगी बिना किसी रिफ्रैक्शन, कोई रिफ्रैक्शन लो वहां पे फॉलो करने वाला नहीं है, जो जिस यहां से आएगी और ये वाली सीधी यहीं से पास हो जाएगी। तो इन तीन कंडीशन का, ये जो तीन कंडीशन है ना, नंबर वन, नंबर टू और ये तीन, इन तीन कंडीशन का यूज करते हुए हम सारे रे डायग्राम ड्रॉ करने वाले हैं, जितने भी रे डायग्राम है। देखिए आइए, अब देखिए, देखो सबसे पहले, सबसे पहले मैं बात करूं तो जो मेरी, जो मेरा भैया ऑब्जेक्ट है ये वाला, सबसे पहली कंडीशन जो है मेरी, ऑब्जेक्ट मैंने कहां लिया है, ऑब्जेक्ट बियॉन्ड सी। पहले केस में image formation पढ़ रहे हैं, सबसे पहले किसकी, convex lens की। तो सबसे पहले कंडीशन लिया है कि जो मेरा ऑब्जेक्ट है वो सी के पीछे है। सेम जैसे मिरर में हम कर रहे थे ना, सेम कहानी करनी है, मिरर वाली कहानी करनी है। ठीक है, देखो यहाँ पे हमने ऑब्जेक्ट ले लिया। अब इस ऑब्जेक्ट से क्या होगा, ध्यान से देखना, मैं रे डायग्राम ड्रॉ करने की कोशिश कर रहा हूं प्यारे बच्चों। देखो ये वाली प्रिंसिपल एक्सिस के जो पैरेलल आई, ये वाली पैरेलल, ये आफ्टर रिफ्रैक्शन मेरी कहां से पास हुई, फोकस से पास, ठीक है। दूसरी मैं बात करूं ये वाली, जो ये मेरी इस ओ से पास होगी, ये वाली, ये मैंने बोला विदाउट एनी डेविएशन सीधी पास हो जाएगी, तो ये वाली सीधी पास हो गई। अब ये दोनों मीट कहां पे करी, इस पॉइंट पे, तो यहां पे, यहां पे मेरी इमेज बन जाएगी ये वाली, इसको बोला जाता है इमेज। कहां बनी है, एफ और सी के बीच में, ये याद रखना। साइज क्या है, छोटा साइज है। कैसा साइज है, छोटा साइज है। तो देखो सबसे पहले बात तो करूं, ऑब्जेक्ट मेरा था बियॉन्ड सी, अब मेरी इमेज यहां पे बनी है कहां, एफ और सी के बीच में। साइज क्या है, छोटा साइज, ठीक है, एक एक कंडीशन हो गई। दूसरी कंडीशन क्या है कि जो मेरा ऑब्जेक्ट है वो कहां पे रही, सी पे रही। सेकंड कंडीशन क्या है मेरी, ऑब्जेक्ट एट सी, ये ऑब्जेक्ट मेरा कहां पे रहे, सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब वही दो कंडीशन आपको फॉलो करनी है, क्या भाई, लाइट रे जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाएगी वो आफ्टर रिफ्लेक्शन कहां से पास हो जाएगी, फोकस से। दूसरी बात, जो सीधी ओ से जाएगी वो बिना किसी डेविएशन के सीधा पास हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे जहां पे ये मीट करेगी वहां पे मेरी इमेज बनेगी, और ये कहां पे इमेज बनती है, ये बनती है इमेज मेरी एट सी।
लिख रहा हूं मैं, इमेज एट सी कैसी बनती है? real, एक्चुअल में मीट कर रही है भैया ये real, real inverted and same in size. अच्छा, यहां पे अगर मैं बात करूं, ये वाली इमेज बनी थी, ये भी कैसी बनी थी इमेज? real. कैसी बनी थी भैया? real. दूसरी अगर मैं बात करूं तो कैसी बनी थी? इन्वर्टेड। और थर्ड बात करूं तो क्या बनी थी? स्मॉलर इन साइज। अब एक चीज तो समझ में आई, जैसे मेरा ऑब्जेक्ट सेंटर की तरफ फिक्स होगा यानी लेंस की तरफ चलेगा, मेरा जो इमेज का साइज है ना वो बढ़ता हुआ चलेगा। देखो अगले केस में देखते हैं क्या। अब मेरा जो मैंने ऑब्जेक्ट लिया है, ऑब्जेक्ट कहां लिया है? In between C and F, F और सी के बीच में लिया है। तो वही दो कंडीशन जो हम पढ़ते आ रहे हैं, क्या भाई, जो रेज पैरेलल जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस की वो पास हो जाएगी फोकस से, और जो सीधी इस ओ पॉइंट से जाएगी वो यहाँ पे मीट करेगी और यहाँ पे मेरी इमेज, ये वाली इमेज बन गई। अब ध्यान रखना इमेज बनी कहाँ पे, बियॉन्ड सी के पीछे बनी है। कहाँ बनी है? सी के पीछे। कैसी है भैया? real में एक्चुअल में मीट कर रही है तो real है। दूसरा उल्टा आपको दिखाई दे रही है यानी इन्वर्टेड है। और साइज की बात की जाए तो क्या है भैया? बिगर इन साइज। क्या है भैया? बिगर इन, ठीक है, साइज में क्या है भैया? बड़ी। क्लियर है बात? चलो भाई नेक्स्ट केस पे आते हैं। अब देखो जैसे जैसे आप जा रहे थे ना, जैसे जैसे पास जा रहे थे इमेज बढ़, बढ़ती जा रही थी, ठीक है। अब हम करते हैं कि मेरा, अब आते हैं नए केस पे, यानी नई कंडीशन नंबर फोर पे, कि जो मेरा भैया ऑब्जेक्ट है वो कहाँ पे है? फोकस पे है। ऑब्जेक्ट कहाँ पे है? फोकस। Object at focus. अब ऑब्जेक्ट फोकस पे वही है दो कंडीशन, ये रेज जाएगी और इस पॉइंट से फोकस से पास होगी और ये वाली सीधी जाएगी। तो एक्चुअल में ये दोनों अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो ये जो रेज है ये क्या हो गई है? पैरेलल हो गई है। अब भैया पैरेलल रेज मीट करने वाली है नहीं, हम मानते हैं पैरेलल रेज कहाँ पे मीट करती है? एट इन्फिनिटी। तो हम लिख लेते हैं जो इमेज भी बनेगी मेरी वो कहाँ पे बनेगी? एट इन्फिनिटी, ये याद रखना। चलो भाई अब आते हैं कहानी किसमें, कि जो मेरा ऑब्जेक्ट है वो कहाँ है, इस ओ और फोकस के बीच में। तो यानी मैं लिख लेता हूं कि मेरा इस केस में ऑब्जेक्ट जो है, object between pole and focus, pole और फोकस के बीच में। अब वही दो कहानी करनी है भैया, ये वाली रेज गई पैरेलल जो ये फोकस से पास होगी और जो ओ पॉइंट से जाएगी वो ऐसे जाएगी। अब आप देखोगे ना तो इनके बीच का ये जो डिस्टेंस है ये बढ़ता जा रहा है, इन रेज के बीच का डिस्टेंस। अगर डिस्टेंस बढ़ रहा है इसका मतलब ये रेज कहाँ मीट करेगी, कभी नहीं करने वाली। अब इनको मुझे एक्चुअल में मीट कराना पड़ता है पीछे। अगर मैं देखो इनको पीछे एक्सटेंड करूँ तो यहाँ पे मीट कर रही है, तो यानी इमेज इनकी ये बनेगी पीछे। अब आप ध्यान से देखोगे तो क्या ये रेज एक्चुअल में मीट की है या वर्चुअली मीट करानी पड़ी है? तो आप बोलोगे सर वर्चुअली। तो इसका मतलब इमेज कैसी बनेगी, इमेज पहली कंडीशन तो क्या बनेगी, virtual. सीधी इमेज है इरेक्ट, और साइज कैसा है, bigger in size, bigger in, clear. तो भैया ये जो है हमने कंडीशन की है, किसकी कंडीशन की है कि कॉन्वेक्स जो लेंस होता है उसमें image formation मेरी कैसे होती है, वो हमने देखा अभी तक। क्लियर बच्चों? ठीक है, अब देखो आगे चलते हैं हम लोग, चलो आगे बढ़ते हैं। देखो ये कहानी है बड़ी सिंपल सी है कि हमारा जो डी वाई प्रोजेक्टर होता है, डी आई वाई प्रोजेक्टर, वो कैसे काम करता है। देखो यहाँ पे हमने जो लिया है, देखो मैं आपको बता देता हूँ, देखो अब देख लेते हैं एक एक हम लेते क्या क्या है, डी वाई प्रोजेक्टर में होता क्या क्या वो देख लीजिए। ये सबसे पहले तो हमने ली टॉर्च, दूसरा यहाँ पे हमने लिया है ये स्लाइड ली है जिसकी इमेज बननी है, और ये वाला हमने लिया है magnifying glass, यानी convex lens एक तरीके से। अब क्या किया देखो, ये वाली कहाँ रखी होती है, ये वाली इसके, ये वाले यहाँ देखो, ये रखी होती है मेरी फोकस और सेंटर के बीच में, और जब फोकस और सेंटर के बीच में रखी होती है तो इमेज देखो कैसी बनती है, ये वाली क्या बनती है, लार्जर इन साइज, कैसी बनती है, बिगर इन साइज। तो यहीं पे वही फॉलो किया है, क्या फॉलो किया है कि ये वाली जो स्लाइड है ये इसके कहाँ पे रखी होगी, इस लेंस के कहाँ रखी होगी, ये मैं मान लेता हूँ यहाँ पे सेंटर कुछ होगा और यहाँ पे इसका फोकस होगा, यानी फोकस और सेंटर के बीच में रखी होती है। ये वाली कहानी देख लीजिए, यानी ये किसकी बात कर रहे हैं हम, convex lens की। अब ये वाला ऑब्जेक्ट जो है ये मेरा रखा है कहाँ पे, ये ऑब्जेक्ट मेरा कहाँ पे रखा है, फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में। तो अब ये जो रेज जाएगी प्यारे बच्चों, ये पैरेलल जाएंगे, वो यहाँ से पास हुई और ये ऐसे जाएगी, वो यहाँ से पास हुई, तो जो मेरी इमेज बनती है वो कहाँ बनती है, बिगर इन साइज बनती है और उल्टी बनती है। वही कहानी हो रही है। देखो ये जो थम्स अप वाला साइन था ये देखो नीचे की तरफ था, जो इमेज बनी है वो मेरा ऊपर की तरफ बनी है, इन्वर्टेड बनी है, इन्वर्टेड बनी है, बिगर इन साइज बनी है। तो ये डिस्कस किया है कि प्रोजेक्टर कैसे काम करता है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, क्लियर बच्चों? चलो भाई।
अब जैसे मैग्नीफाइंग ग्लास कैसे काम करता है, मैग्नीफाइंग ग्लास तो आपने देखा होगा, जैसे बायो लैब में या लैब में जाते हैं ना, लैब में जाओगे आप लोग लैब में, तो एक्चुअल में जो मैग्नीफाइंग ग्लास होता है ना, मैग्नीफाइंग ग्लास का मतलब ही क्या है, हम बात कर रहे हैं convex lens की। किसकी बात कर रहे हैं? Convex lens. तो मैग्नीफाइंग ग्लास का ऐसा मतलब तो है नहीं कि भैया जो इमेज है इन्वर्टेड बनाता है। इमेज कैसी बनाता है भाई? बिगर मैग्नीफाई करता है। मैग्नीफाई करने का मतलब बिगर इन साइज बनाता है और सीधी बनाता है। क्लियर बात? तो देखो convex lens है। अब कंडीशन क्या है मेरी कि इमेज क्या बननी चाहिए, इमेज क्या बननी चाहिए भैया? इमेज बननी चाहिए बिगर यानी लार्जर, लार्जर बननी चाहिए। और दूसरी क्या बननी चाहिए? सीधी बननी चाहिए यानी इरेक्ट बननी चाहिए। कैसी बननी चाहिए? इरेक्ट। लार्जर बननी चाहिए, इरेक्ट बननी चाहिए। किसके केस में? कॉन्वेक्स में। कब हो सकता है? अब वापिस चलते हैं, देखो ये वाला, ये वाली केस कब? जब मेरा ऑब्जेक्ट रखा हो पोल और फोकस के बीच में, तब बन सकती है मेरी क्या? सीधी भी बनेगी और लार्जर इन साइज बनेगी। चलो भाई अब देख लीजिए, अब ये हमने क्या लिया? convex lens ले लिया। ये मेरा क्या था? फोकस। यहां पे मैंने क्या रख दिया? ये ऑब्जेक्ट रख दिया। क्लियर? कहां हो गया? इस देखो, इस पोल और फोकस के बीच में। तो पोल और फोकस के बीच में जो ये इमेज बनती है ये कैसी बनती है भाई? लार्जर बनती है। और लार्जर बनती है, सबसे पहली बात तो है लार्जर तो है, इसके साथ साथ क्या है? virtual होती है। कैसी होती है? virtual. और इरेक्ट होती है। क्या होती है भैया? इरेक्ट। और हमें चाहिए क्या? इरेक्ट चाहिए और लार्जर इन साइज चाहिए, क्योंकि मैग्नीफाइंग का मतलब ही क्या है कि हमें उस छोटी सी चीज को बड़ा बड़ा देखना है। क्या देखना है? बड़ा देखना है। क्लियर बात? तो इसका मतलब मैग्नीफाइंग ग्लास की बात की जाएगी तो मैग्नीफाइंग ग्लास का मतलब है वो बात कर रहा है convex lens का। और convex lens का भी क्या है, कंडीशन क्या है कि जो ऑब्जेक्ट है वो मेरा रखा होना चाहिए किसका? पोल और फोकस के बीच में। इसलिए हम कभी भी जब मैग्नीफाइंग ग्लास का यूज करते हैं ना तो मतलब इस, उस ऑब्जेक्ट को बिल्कुल पास से देखते हैं, बिल्कुल पास से देखते हैं। मतलब उस ग्लास को, यानी इस मैग्नीफाइंग ग्लास को उस ऑब्जेक्ट के बिल्कुल पास ले जाते हैं। क्यों ले जाते हैं? ताकि वो ऑब्जेक्ट उस ग्लास के फोकस के और पोल के बीच में आ जाए, यानी फोकस के अंदर आ जाए। जैसे फोकस के अंदर आएगा उसकी जो इमेज बनेगी वो लार्जर बन जाएगी साइज में। कैसी बन जाएगी प्यारे बच्चों? लार्जर। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो <clears throat> हम बात कर लेते हैं, एक मेरी बच गई थी कि ये वाली बच गई थी मेरी कि जब मेरा convex lens की बात की जाए, जब मेरा convex lens में, convex lens में जब मेरा ऑब्जेक्ट जो है वो कहां पे है? इंफिनिटी पे है। ठीक है, यानी ऑब्जेक्ट मेरा कहां पे है? ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी। प्यारे बच्चों इंफिनिटी का मतलब है कि जो प्रिंसिपल एक्सिस है ना, इंफिनिटी का मतलब है कि जो रेज आ रही है ना वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है और कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, अब ये जो जितनी भी रेज आएगी मेरी, जो पैरेलल आएंगी प्रिंसिपल एक्सिस के, वो सब रिफ्रैक्शन के बाद कहां से पास होगी? वो भैया फोकस से पास होगी।
तो यहाँ पे इमेज बनेगी। और कैसी इमेज बनेगी? real. दूसरी भैया पॉइंट साइज, और इन्वर्टेड तो यार पॉइंट साइज है तो इन्वर्टेड की तो मैं क्या ही बात करूं, real की बनेगी। कहाँ पे बनेगी? एट फोकस। कहाँ पे बनेगी? एट फोकस। क्लियर बात? तो अब हमने बाकी सारे केस हमने डिस्कस कर ही लिए थे। अब देख लेते हैं पहला कि मेरा ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे होगा तो इमेज की पोजीशन कहाँ होगी भैया? फोकस पे। इमेज साइज क्या होगा? पॉइंट साइज होगा, real होगा और इन्वर्टेड होगा। क्लियर बात? ठीक है। दूसरा बियॉन्ड टू एफ यानी बियॉन्ड सेंटर, यानी उसके बाद की जाए तो मेरी जो इमेज बनती है वो कहाँ पे बनती है? Between F two and two F two, यानी पोल और सॉरी फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में। साइज कैसा होता है भैया? स्मॉलर इन साइज होती है और real और इन्वर्टेड तो होती है नेचर की बात चाहे तो। अब मैं बात करूं अगर टू एफ वन पे हो, टू एफ वन पे हो तो इमेज बनती है एट टू एफ टू। कहां पे बनती है? एट टू एफ टू, और सेम साइज की बनती है, real एंड इन्वर्टेड उसका क्या हो जाता है भैया? नेचर। ठीक है। अब मैं बात करूं between two F one and F two अगर आ जाए तो जो इमेज बनेगी वो कहां पे बनेगी? टू एफ टू। यानी ये वो सब कंडीशन जो हमने पहले अभी डिस्कस की है ना, उन सब के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। जो नेचर होगा वो बनेगा real और इन्वर्टेड। अब मैं अगर बात कर लूं एफ वन पे होगा, यानी इधर वाले फोकस पे रखा है तो इमेज इन्फिनिटी पे बनती है, हाईली एनलार्ज होती है, real एंड इन्वर्टेड होती है। इन्फिनिटी पे हम मान लेते हैं कि इन्फिनिटी पे जाके मीट कर रही होती है। ठीक है। अगर मैं बात करूं और एफ वन के बीच में रखी जाएगी तो सेम साइड बनेगी भैया, जिधर ऑब्जेक्ट होगा उधर ही बनेगी, एनलार्ज बनेगी और virtual और इरेक्ट बनेगी, जो हमने अभी तक हम डिस्कस भी कर चुके हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अब कहानी आती है कि concave लेंस जो है उसमें image formation कैसे करें। तो यार वही तीन कंडीशन है गिनी चुनी कि रेज जो पैरेलल आएंगी वो कैसे पास होंगी, फोकस से जाएगी वो कहाँ से पास होगी, जो ओ पॉइंट से यानी सेंटर से लेंस के सेंटर से पास होगी वो कैसे पास होगी। ये तीन चीज पता लग जाए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो वही कहानी है, जो प्रिंसिपल एक्सिस के जो आएंगी पैरेलल रेज वो मेरी आफ्टर रिफ्रैक्शन इधर चली जाएगी, यानी वो वर्चुअली मुझे ऐसा लग रहा होगा कि इस फोकस से पास हो रही है। ठीक है। अच्छा, जो ऐसे वर्चुअली जो फोकस से पास हो रही होगी वो आफ्टर रिफ्रैक्शन प्रिंसिपल एक्सिस के क्या हो जाएगी भैया? पैरेलल। और तीसरा तो ये जो इस ओ पॉइंट से जाएगी ना, ये तो बिना डेविएटेड ऐसे ही सीधा की सीधी निकल जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ठीक है। तो हमें इन तीन कंडीशन का यूज करना है, इन तीन स्पेशल रेज का यूज करते हुए image formation करनी है। किसमें? concave लेंस में। किसमें करनी है प्यारे बच्चों? concave लेंस में। चलो करते हैं। देखो सबसे पहले मेरा है ऑब्जेक्ट कहाँ पे हो? इंफिनिटी पे हो। ऑब्जेक्ट कहाँ पे है? एट इंफिनिटी। तो ये मेरी रेज आई जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल थी, और हमने अभी बताया था बच्चों कि जो रेज प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होगी वो आफ्टर रिफ्रैक्शन मेरी कहाँ से ऐसे जाएंगी, यानी वो डाइवर्ज हो जाती है। डाइवर्ज हो जाती है तो इसका मतलब मुझे वो ऐसे फोकस पे पीछे मीट करानी पड़ती है। ये बात। तो इमेज बनेगी वो मेरी कहाँ पे बनेगी? फोकस पे बनेगी। कहाँ पे बनेगी? यानी मैं लिख सकता हूं इमेज एट।
एट एफ वन। कैसी बनी है भैया? virtual बनी है। देखो कैसी बनी है, virtual, पॉइंट साइज, ठीक है। अब पॉइंट साइज में इरेक्ट की तो मैं क्या ही बात करूंगा। अब दूसरा केस जो कंडीशन हम डिस्कस करते हैं कि जो मेरा ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट जो मेरा प्यारे बच्चों है वो कहाँ है, in between C one and F one, ये वाला। तो रेज जो पैरेलल जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के वो ऐसे डाइवर्ज हो जाएगी, तो वो मुझे मीट करानी पड़ेगी पीछे ऐसे फोकस से पास करानी पड़ेगी, और जो इस ओ पॉइंट से पास होगी वो तो बिना किसी डेविएशन के सीधी पास हो जाएगी, तो यहाँ पे मीट करेगी और ये वाली इमेज बनेगी। अब देखो मुझे पीछे मीट करानी पड़ी है तो देखो virtual तो है ही। इमेज जो बनी है, इमेज इस केस की बात की जाए तो प्यारे बच्चों जो इमेज बनी है वो बनी है in between O and F one. कैसी बनी है नेचर की बात की जाए तो virtual बनी है, इरेक्ट बनी है, और दूसरी बात की जाए तो स्मॉलर इन साइज बनी है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। देखो ये कंडीशन डिस्कस कर ली कि इन्फिनिटी पे होता है तो बनती है एट एफ वन पे बनती है और पॉइंट साइज होती है virtual इरेक्ट होती है, और अदर पोजीशन पे होती है तो ओ और एफ वन के बीच में बनती है, डिमिनिश बनती है, virtual इरेक्ट होती है। देखो concave lens में और convex lens में दोनों में virtual इमेज बनती है, फर्क क्या होता है? देखो फर्क क्या होता है, फर्क बता देता हूं मैं आपको। देखो फर्क क्या होता है प्यारे बच्चों, देखो फर्क देखिए, जो मेरे पास convex lens था, convex lens, और एक मेरे पास हो गया concave lens, दोनों में जो इमेज है ना virtual बनती है। इसकी जो virtual इमेज बनेगी वो virtual इमेज कैसी बनेगी भैया, लार्जर इन साइज। अच्छा इसमें भी virtual इमेज बनेगी और इसमें virtual इमेज कैसी बनेगी, स्मॉलर इन साइज। ये फर्क याद रखना, कैसी बनेगी, स्मॉलर इन साइज। अब आपसे दे दिया जाए क्वेश्चन में, आपसे ऐसे दे देंगे कि इमेज बन रही है, इमेज virtual इमेज है और स्मॉलर इन साइज है, तो स्मॉलर इन साइज का मतलब है कौन सा लेंस है, concave lens है। और आपसे दे दिया जाए virtual इमेज है और लार्जर इन साइज है, तो इसका मतलब कौन सा लेंस है, convex lens है। तो ये concave lens और convex lens की virtual इमेज का आप फर्क समझ लेना, क्या कि जो convex lens होता है उसमें जो virtual इमेज बनती है वो बनती है लार्जर इन साइज, और जो concave lens में virtual इमेज बनती है वो बनती है smaller in size. Most important.
क्या है भैया? मोस्ट इंपोर्टेंट। क्लियर बात? चलो आगे बढ़ते हैं। अरे यार सिंपल सी बात है, ये कौन सा लेंस है भैया? concave lens है। कौन सा लेंस है? concave lens. ये आपको ये वाला लिख लेते हैं, concave lens. ए ऑप्शन जो होना था इसका, कौन सा लेंस था भैया? concave lens था। What is the nature of the lens that is shown by rectangular box? इस रेक्टेंगुलर बॉक्स में जो आपको दिखाई दे रहा है ये कैसा लेंस है? concave lens है। और concave lens है डाइवर्जिंग है। कौन सा लेंस है भैया? डाइवर्जिंग लेंस, जो हमने पढ़ा भी है, ठीक है। तो बड़ा मतलब सिंपल सा क्वेश्चन था, आपको सिर्फ पहचान करनी थी प्यारे बच्चों। अब आता है भैया यूज क्या क्या है हमारे पास, जो लेंस हम पढ़ रहे हैं इन lenses का यूज क्या क्या है वो आप देख लीजिए, क्या क्या यूज है। सबसे पहले तो आपको दिख रहा होगा ये <clears throat> माइक्रोस्कोप में है, दूसरा टेलीस्कोप में है, मैग्नीफाइंग ग्लास में है, ये हमारे जो हम पहनते हैं चश्मे पहनते हैं उसमें है। अच्छा, हमें डिफेक्ट हो जाते हैं, आई डिफेक्ट हो जाते हैं, आई डिफेक्ट के अंदर दोनों यूज किए जाते हैं, concave भी किया जाता है, कॉन्वेक्स भी किया जाता है, कैमरे में किया जाता है, ये lenses पहने भी जाते हैं, ये वाले दिख रहे होंगे आपको। तो लेंस का हमारी डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा यूज है। अब बच्चों को देखो दोनों lenses की ज़रूरत पड़ती है, वो डिपेंड करता है आपको कौन सा आई डिफेक्ट हुआ है। आई डिफेक्ट हम जब पढ़ेंगे ह्यूमन जो ये लाइट का जो हम पढ़ेंगे ना, human nature of colourful world and light का जो नेचर होगा वो उसमें पढ़ेंगे, तो उसमें हम पढ़ेंगे कि जो भी हमारे आई के डिफेक्ट होते हैं तो कौन सा लेंस हम यूज करते हैं, ठीक है। कैमरे में, ठीक है, ये तो आए, ये तो आ ही गया, इसमें तो दोनों करते हैं। मैग्नीफाइंग ग्लास में convex lens का यूज करते हैं, इनमें भी डिपेंड करता है, इनमें जो हम यूज करते हैं मोस्टली कॉन्वेक्स ही यूज करते हैं दोनों में, ठीक है। कौन सा लेंस यूज करते हैं? convex lens यूज करते हैं। क्लियर है बात? चलो आगे बढ़ते हैं। तो आज की क्लास हमारी थी कि लेंस और उनसे बनने वाली images के बारे में। दो टाइप के लेंस हमने पढ़े हैं, कॉन्वेक्स और concave. कॉन्वेक्स हमारा कन्वर्जिंग होता है, concave हमारा डाइवर्जिंग लेंस होता है। उनसे हमने इमेज पढ़ी है। जो convex lens होता है वो दोनों इमेज बनाता है, real एंड virtual. लेकिन convex lens की virtual इमेज की खास बात ये होती है वो लार्जर इन साइज होती है। वहीं पे अगर मैं बात करूँ concave lens की तो वो virtual इमेज बनाता है और virtual इमेज बनाने के साथ साथ वो स्मॉलर इन साइज बनाता है, ठीक है। उसके बाद हमने यूजेज पढ़े। तो आज की क्लास बच्चों यहीं तक। आप लोगों ने इतना कीमती समय दिया उसके लिए तहे दिल से मास्टर की तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपका अपना मास्टर अजय यादव आप लोगों का फिर से धन्यवाद करता हूँ, आप लोगों ने इतना कीमती समय दिया। जय हिंद, जय भारत।